नमस्ते, मैं हूं Dr Priya Bhave Chittawar और आज मैं आपको बताऊंगी कि आखिर IUI treatment fail क्यों हो जाता है। जी हाँ, IUI एक बहुत ही कॉमनली किया जाने वाला ट्रीटमेंट है। कई लाख दंपतियों का IUI किया जाता है साधारणतः, और इसका जो सक्सेस रेट है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। इसका सक्सेस रेट 10 से 15% होता है। तो जाहिर सी बात है कि जब कपल इस ट्रीटमेंट को कराते हैं, अपनी तरफ से डॉक्टर और मरीज़ दोनों पूरी कोशिश करते हैं, उसके बाद भी जब नेगेटिव रिजल्ट आता है तो बहुत निराशा हो जाती है और मन में ये सवाल ज़रूर आता है कि जब follicle अच्छे से बना, स्पर्म का क्वालिटी अच्छी थी, IUI अच्छे से हो गया, रप्चर करने का इंजेक्शन दिया गया, उसके बाद भी आखिर ये IUI fail कैसे हो गया और ऐसा क्यों है कि इसका सक्सेस रेट सिर्फ 10 से 15% है। तो इसके लिए हमें माइक्रोस्कोपिक स्तर पर जाकर नेचुरली बॉडी में प्रेगनेंसी कैसे कंसीव होती है ये पहले समझना पड़ेगा। हम जानते हैं कि जो follicle है वो हम सोनोग्राफी में देख सकते हैं। follicle का साइज़ देख के हम ये अनुमान लगाते हैं कि इसके अंदर जो एग है वो मैच्योर है कि नहीं, और जब ये follicle मैच्योर दिखता है तब हम इसे रप्चर होने के लिए इंजेक्शन लगाते हैं, जिससे follicle के अंदर से जो एग है वो बाहर आ जाता है। एग माइक्रोस्कोपिक होता है, 140 माइक्रॉन्स इसका साइज़ होता है। सोनोग्राफी में एग जो है वो हम देख नहीं सकते। जब एग रप्चर होता है तो फेलोपियन ट्यूब उसे जाके अपने मूवमेंट से अपने अंदर खींच लेती है और उसे होल्ड करके रखती है तब तक कि स्पर्म्स उसके अंदर एंटर नहीं कर देते। जब हम स्पर्म्स को प्रिपेयर करके यूट्रस के अंदर ट्रांसफ़र करते हैं तो उनके अंदर आगे बढ़ने की क्षमता होती है, परंतु कई बार ऐसा होता है कि जिस ट्यूब में एग है वहाँ पर ये स्पर्म पहुँच नहीं पाते। कई बार ऐसा होता है कि ट्यूब तक स्पर्म पहुँच गए हैं, अंडे के पास तक पहुंच गए हैं, परंतु ये स्पर्म्स जो हैं ये एग की जो बाहर की कवरिंग है जोना, उसको पेनिट्रेट करके एग के अंदर नहीं जा पा रहे और पास होने के बाद भी ये एग फर्टिलाइज नहीं हो पा रहा है। इस स्थिति को fertilization फेलियर कहते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि जब हमें IUI के दौरान हमें दिखता है कि follicle रप्चर हो रहा है, उसके बाद भी हो सकता है कि उसके अंदर जो एग है वो ट्यूब के अंदर नहीं जा पाया हो। ऐसा कोई भी टेस्ट नहीं है जिससे हम ये सुनिश्चित कर सके कि जो follicle है उसके अंदर एग हेल्दी है कि नहीं, वो एग बाहर निकला कि नहीं, और ट्यूब ने उसे अपने अंदर लेके तब तक रोक के रखा कि नहीं जब तक कि स्पर्म फर्टिलाइज उसे नहीं कर देता। ये सारी चीज़ें शरीर में माइक्रोस्कोपिक लेवल पर हो रही हैं और रियल टाइम में किसी भी सोनोग्राफी, CT, MRI, किसी भी इन्वेस्टिगेटिव मोडालिटी से हम ये सारी चीज़ें शरीर में होते हुए नहीं देख सकते।
हम केवल follicle को रप्चर हुए देख सकते हैं और स्पर्म को उसी समय पर यूट्रस के अंदर डाल सकते हैं। इसके बाद का जो 90% प्रोसेस है वो माइक्रोस्कोपिक स्तर पे हो रहा है और हमारी दृष्टि से छुपा हुआ है। इसी कारण से कई बार जब हम किसी डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेके जाते हैं डॉक्टर से मिलने के लिए, हो सकता है आप वहीं पहुंचे जहां डॉक्टर थे, आपने अपॉइंटमेंट लिया हो, पर डॉक्टर इमरजेंसी में कहीं चला गया हो और आपकी मुलाकात नहीं हो पाए। ठीक उसी प्रकार IUI में एक तरह से हम एग का अपॉइंटमेंट ले रहे होते हैं, जब वो रप्चर होने वाला होता है उसी समय हम स्पर्म को यूट्रस में डालते हैं, परंतु स्पर्म का साइज 4 माइक्रॉन्स है, उसे लगभग 15 से 20 सेंटीमीटर का डिस्टेंस तय करके एग तक जाना है। ज़रूरी नहीं है कि वो वहाँ तक जा पाए, वहाँ तक चला भी जाए तो ज़रूरी नहीं है कि वो एग के अंदर जाके उसे फर्टिलाइज कर ले। ये सारी प्रोसेस हो जाए तो भी ज़रूरी नहीं है कि जो एम्ब्रियो बना है वो हेल्दी है और वो यूट्रस में आके इम्प्लांट होता है कि नहीं। इसी कारण से IUI में जो सक्सेस रेट है वो केवल 10 से 15% है। हाँ, यदि हम इसमें कि एक और प्रोसेस यानी कि एग और स्पर्म का जो मिलना यानी कि fertilization है उसे भी हम शरीर के बाहर कर लें यानी कि IVF process कर लें, तब हम इस सक्सेस रेट को बढ़ा के और 30 से 40% तक कर सकते हैं। परंतु उसके बाद भी जो लास्ट प्रोसेस होता है implantation यानी कि एम्ब्रियो का यूट्रस की लाइनिंग से चिपक जाना, वो प्रोसेस हम चाहे कुछ भी कर लें वो अभी भी नेचर के हाथ में है, उसे हम किसी भी ट्रीटमेंट से इंश्योर नहीं कर सकते। इसीलिए जो हमारा हाईएस्ट ट्रीटमेंट है IVF, उसका भी सक्सेस 50% से ज़्यादा नहीं है। तो इसीलिए जब आपका IUI असफल होता है तो निराश मत होइए, ये समझ लीजिए कि जो चीज़ें हम देख सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, वो केवल 10% हैं। 90% चीज़ें माइक्रोस्कोपिक स्तर पे शरीर के अंदर हो रही हैं जो अभी तक हमारे लिए एक रहस्य है, एक मिस्ट्री है। IUI में हम जो आपके बेसलाइन चांसेस हैं उसको हम डबल कर सकते हैं। यदि आपका चांस 5 से 6% है प्रेगनेंसी आने का, हम उसे बढ़ा के 10 से 15% कर सकते हैं, परंतु ये प्रोसीजर की ही लिमिटेशन है कि 15 से 20% से ज़्यादा इसमें सक्सेस नहीं हो सकता। अपने एक्सपेक्टेशंस को रीजनेबल रखिए, परंतु अपनी जो कोशिशें हैं उसे 100% करिए। और मुझे पूरा विश्वास है कि हर डॉक्टर जो ट्रीटमेंट करता है वो भी अपनी कोशिश 100% रखता है। 2-3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपके सक्सेस को बढ़ा सकती हैं। पहला ये 3D sonography और color doppler करते हैं, इससे हमें कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ये जो follicle है ये हेल्दी है कि नहीं, इसके अंदर ब्लड फ्लो बराबर जा रहा है कि नहीं। इससे IUI का सक्सेस का प्रतिशत कुछ हद तक बढ़ जाता है। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यदि IUI के ट्रीटमेंट में सिर्फ टैबलेट्स न देके इंजेक्शंस दिए जाते हैं, follicle स्टिमुलेटिंग हार्मोन या HMG के यदि हम इंजेक्शंस देते हैं तो इससे भी लगभग 3 से 4% सक्सेस बढ़ा हुआ मिलता है। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि Semen preparation जहाँ पे हो रहा है उसी जगह पर IUI होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि जो पेशेंट्स हैं वो एक दूसरे लैब में सैंपल देते हैं, वहाँ पे ये सैंपल प्रिपेयर होता है, वहाँ से ट्रांसपोर्ट होके आधा 1-2 घंटे के बाद में ये क्लिनिक में आता है जहाँ IUI होता है। ये बिल्कुल भी आइडियल नहीं है और इससे IUI के सक्सेस रेट्स बहुत कम हमको मिलेंगे। तो ये इंश्योर करिए कि आपका जो क्लिनिक है वहाँ पर डॉक्टर उसी जगह पर Semen preparation करके और आपका IUI करे।
ये जो तीन बातें हैं, यानी कि FSH injections का यूज़, color doppler का प्रयोग और Semen preparation उसी जगह करना जहाँ पे इंसेमिनेशन हो रहा है, ये तीन चीज़ें यदि हम करते हैं तो लगभग 15 से 20% तक सक्सेस हमको मिल सकता है। आशा करती हूँ कि ये जानकारी आप सभी के लिए उपयोगी साबित होगी। धन्यवाद।